भ्रष्टाचार ये परेशान है।
चीनी के बदले में नमक दे दिया था।
हाँ बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल।
ये आप लोगों को भी चीनी के बदले नमक आ गया।
हाँ बिल्कुल सही बात है।
रेता डाल के दिया है किसी ने नहीं खाया है।
रेता था, मिट्टी थी वो।
इसीलिए आप लगातार कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा है।
हाँ भ्रष्टाचार है।
हाँ बिल्कुल भ्रष्टाचार तो है ही नहीं, खुले में चल रहा है।
तो खा के गए पूरे।
नमस्ते, क्या कर रहे हैं आप लोग? ये क्या है ये?
पानी का टांका स्टोरेज, पानी स्टोरेज रहता है।
अच्छा अच्छा, क्या होता है इसमें? अच्छा, ये कहाँ कैसे पानी आता है इसमें?
टैंक बरसात का आता है, कोई योजना ये बना हुआ है ना, छेद है साइडों में,
नहीं तो बरसात का पानी इसमें कैसे जाएगा? कैसे? सब में छेद है क्या? तो
दो तीन साइडों में छेद है।
अच्छा अच्छा, यहाँ दिखा। अच्छा ये तो ये बारिश का पानी इसमें जाता है, तो फिर यहाँ से आप लोग निकालते हैं उसे पीने,
निकालते हैं पीने के लिए। क्या पानी की व्यवस्था कम है बिल्कुल कम, और कहाँ से पियेंगे?
तो यही यही पानी पीते हैं आप लोग? अच्छा, ये बरसात का पानी ही पीते हैं आप लोग?
नहीं, लाइनें लगी है, लाइनें उन्होंने क्या किया है कि अपने पेट के लिए अपने हिसाब से सर्कुलर जो ये सर्वे की है वो सही नहीं की है, गलत करके उन्होंने अपनी लाइनें तो बिछा दी है, पानी नहीं पहुंचा, खाली होदियाँ पड़ी है, टैंक पड़े है, खाली पड़े है,
हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
और वो नलके लगे हुए पड़े हैं उसमें पानी बिल्कुल नहीं वो लोगों को दिखावा के लिए किए हुए सब कुछ।
हाँ पानी नहीं आता। उन्होंने अपने सर्वे किए है सिर्फ किलोमीटर रेंज के लिए, एक्स्ट्रा रेंज बढ़ा के और उन्होंने अपने अपने पाइप डाल दिए गए हैं, पानी आता नहीं है बूंद ही।
अच्छा अच्छा अच्छा।
बाकी हम लोग नहीं
और सारी उन्होंने योजना अपने पेट के लिए बनाई है। ये
ये ये गांव कौन सा है?
ये रामसर में ढाणी पड़ती है, सिंगर वालों की ढाणी।
ढोनी पड़ती है। ये बॉर्डर यहाँ से कितना दूर है? पाकिस्तान बॉर्डर।
यहाँ बाई बाई एयर तो बारह किलोमीटर है, बिल्कुल नज़दीक है, मगर बाई रोड तो सिक्सटी फाइव है।
अच्छा अच्छा, तो सड़क कैसी है अब?
सड़क अच्छी है।
कितने दिन पहले बनी है सड़क?
ये एक माह हो गया अभी कंप्लीट हुए, यहाँ से दस किलोमीटर तक है।
मतलब
उसके बाद में भारतमाला का चालू हुआ है काम अभी।
भारतमाला भी चालू हो गया है, तो सड़क बनने से तो आप लोगों का मजा आ गया अब तो।
हाँ वो भी काम चालू। नहीं, रोड तो अच्छे बने हैं, रोड है, काम दूसरे अच्छे हैं, एक भ्रष्टाचार ये परेशान है।
भ्रष्टाचार किससे? मोदी जी से?
नहीं, भ्रष्टाचार जो सरकार आती है ना उसमें, हाँ हाँ जो चल रही है जी हाँ, ये बिल्कुल हाँ पूरा का पूरा कोई विभाग ऐसा खाली ज्ञान सिंह सोडा।
अच्छा, यहाँ स्टेट की सरकार जो आती है, जो अभी अशोक गहलोत की सरकार, तो भ्रष्टाचार का मुद्दा है यहाँ पर बहुत। कैसे, क्या क्या नाम हुआ आपका? ज्ञान, क्या भ्रष्टाचार क्या है?
भ्रष्टाचार आप एक इस मेडिसिन पे लीजिए, मेडिसिन बिल्कुल हॉस्पिटल में फ्री है, जिसमें से साठ सत्तर पैसे पर्चियाँ बाहर निकल के मेडिकल पे ही दवाई मंगाई जाती है डॉक्टरों के द्वारा।
अच्छा अच्छा, हम्म हम्म हम्म,
डॉक्टरों की दवाई मंगाई जाती है ऐसे ऐसे।
किसी को कोई जवाब नहीं देते अंदर कि लाना है इलाज कराना तो कराओ, नहीं तो चले जाओ, हमारे कोई लेना देना नहीं।
अच्छा,
आते हैं जैसे लैब वाला आया, बाड़मेर से आएगा ट्रेन से साढ़े आठ बजे और साढ़े ग्यारह जाते, ग्यारह बजे वो वहाँ से साइन करके रवाना हो जाता है।
हम्म हम्म,
ये आज इसका नहीं है, पूरा स्टाफ यही है हमारा हाल ही है।
अच्छा अच्छा अच्छा, हम्म
मास्टरों का तो यही हाल है, पीएचडी का है तो वही हाल है, पानी का वाणी का सारों का जो विभाग है वो पकड़ नहीं है, खुली बात है।
हम्म, अच्छा अच्छा अच्छा,
इसमें भ्रष्टाचार सारों का खुले में खुले चल रहा है।
जो देखो government के जो पैसे
जैसे मैं आप बोलो बोलो।
बोलो बोलो। जो government के जो बंदे वो खुद का करके बैठे हैं और जो नहीं है उनके तक वहाँ कुछ पहुँचता नहीं है। अब जो जिस बंदे की हम यहाँ बात कर रहे थे पानी की, अब देखो ये लोगों के तरह वहाँ दिखावा कर रही है, जो भी हो government, government अगर bjp की हो या फिर congress की हो, तो वो आते के टाइम ये लोगों को दिखावा हमने वो वहाँ सब कुछ कर लिया, पानी की व्यवस्था कर गई है, लेकिन हमारे यहाँ तक पानी बिल्कुल पहुँचने में कि पानी की हो बिजली की हो, बहुत ही बहुत ज़्यादा सबसे ज़्यादा समस्या ये हद से ज़्यादा चल रही है।
तो ये नलकूप यहाँ नहीं है मतलब?
नहीं नहीं नलकूप तो कहाँ गया इन्होंने फॉर्म हाँ
जबकि बहुत बहुत नीचे पानी है इसलिए क्या?
वो भी खा रहा है।
हाँ हाँ वो खरा है।
वो वो भी खारा है। तो मतलब आपका खाना पीना सब बनता है बरसात के पानी में ही?
हाँ, बरसात के पानी कुछ हम टैंकरों से मंगाते हैं जो बाहर खड़ा है
अभी जो टैंकर आया
हाँ अभी जो टैंकर आया है।
एक हज़ार रुपये लगा हाँ हज़ार रुपये लेगा और उसमें पानी आएगा एक बारह सौ लीटर।
अभी जो टैंकर आया हज़ार लेता है पाँच हज़ार लीटर का।
अच्छा तो ये ये पूरा पानी प्रिजर्व रह जाता है अंदर रह- जमा रहता है।
हाँ। हाँ ये बारह महीने का हमारे को व्यवस्था बने।
तो पानी के लिए झगड़ा फसाद भी होता होगा आपस में?
नहीं झगड़ा फसाद तो नहीं हम शांति से करेंगे झगड़ा में पानी तो मिलेगा नहीं ना पानी तो शांति से मिलेगा।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
मजबूरी में सब लोग ये टाँके बना के रखते हैं।
हाँ।
हाँ?
मिलजुल के सब
मजबूरी में ये सब लोग टाँके बना के रखते हैं।
अपने अपने घर
अच्छा ये ये हर गांव में कि, मतलब कितने आसपास रहते हैं ये?
नहीं सारों घरों में एक एक दो दो तीन तीन टांके बने हुए हैं स्टोरेज
सारे
ये ये अपना निजी होता है लोगों का, खुद बनाते हैं लोग, ये सरकार बनवा के दिए?
के लिए। हाँ निजी हाँ खुद भी नहीं नहीं सरकार का भी है सरकार है इसमें मगर वो लिपा पोती करके चले जाते हैं।
अच्छा अच्छा। हाँ।
पैसा सारा कर ले रुपए में पचास पैसे लोगों को तक पहुंचता है।
आप लोग बॉर्डर के लास्ट लगभग लगभग लास्ट गांव है, जरा दिखा दो जीत, इधर दिखाइए पूरा कि ये ये बकरी जो है आप ही लोगों की है क्या?
हाँ। हाँ ये बकरी है।
ये हमारी है।
अच्छा ये जे
यहाँ के लोगों का व्यवसाय यही है बकरी पालन का।
वैसे ही
ब-
हमारा व्यवसाय यही है बकरी पालन का।
गाय और बकरी है बकरी है।
गाय और बकरी है। तो क्या है कि ये मतलब इसका क्या इस्तेमाल होता है दूध के अलावा भी?
नहीं दूध तो घर में यूज़ लेते हैं मगर इसके जो बच्चे होते हैं ना उनका पैसे मिलते हैं अच्छे।
हाँ हाँ हाँ। पैसे मिलते हैं। तो ज़्यादातर बकरी और गाय का है।
हाँ। हाँ गाय का गाय का दूध बिकता है बकरी
ये बॉर्डर पहले क्या पा, पाकिस्तान भी चला जाता था गाय वाय, ऐसा भी कुछ
हाँ खूब ज़्यादा खूब ज़्यादा। ये तो बंद होने पे फ़ायदा ही हुआ है।
फायदा हुआ है?
जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल फ़ायदा।
तो पहले क्या चोरी होती उधर से लोग आते थे या इधर से ले जाते?
खूब ले भी ले भी जाते और ये मोमडन है ना ये खुद ही हमारी ले जाते थे।
इस साइड के जो मोहम्मडन हैं वो उस साइड पहुंचा देते हैं, बेच आते हैं गाय को।
हाँ हाँ खुद ही हाँ पहुँचा दे हाँ फुल हाँ।
अब बंद हो गया है ये।
अब बंद हिंदू लोगों का हुआ है।
अच्छा
मोमडन अभी भी धंधा कर रहे हैं इसमें कोई दो राय नहीं है।
अभी भी कर रहे हैं। तो बॉर्डर तो बॉर्डर तो बंद है।
हाँ कर रहे नहीं बॉर्डर बंद है इनका सीक्रेट कोड नंबर पे अभी कई बार माल पकड़ा गया और उनके पैसे जो बंदे गरीब थे।
ये पाकिस्तान का जो हैदराबाद है, इधर नीचे आ जाइए, नीचे आइए।
जो बेल वगैरह रहता है ना तो यहाँ से सप्लाई करके हैदराबाद हैदराबाद मंडी है वहाँ पे करते।
हाँ पाकिस्तान का हैदराबाद जो, अच्छा
पाकिस्तान नहीं यहाँ का इंडिया का।
वो अलग बात हुई।
राजस्थान में हैदराबाद है।
नहीं।
नहीं नहीं राजस्थान नहीं इंडिया में।
अच्छा वो अच्छा अच्छा तेलंगाना में जो है।
तेलंगाना में जहाँ पे बंगाल है वहाँ पे जा,
हाँ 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 हाँ। तो यहाँ से ले जाते हैं उसको
तो यहाँ से बुचर खाने
जाते गाय जाती हाँ
बूचड़ खाने के लिए।
हाँ ये तो बिल्कुल जो पुराने बुज़ुर्ग
जाती।
मतलब इस साइड पाकिस्तान का बंद हो गया है, अब उधर ले जाते हैं।
हाँ तो ले तो जाते हैं इसमें कोई दो राय नहीं।
उधर लेके जाते।
तो ये बॉर्डर बंद हो जाने से आप लोग खुश हैं?
हाँ बिल्कुल खुश है बिल्कुल खुश है मगर ये जो तुष्टिकोण चल रहा है ना, जो मोहम्मडन हिंदू मुस्लिम का, इसमें मोहम्मडन जो भी है अपना धंधा फुल करते हैं, हाँ हाँ उनके लिए मौज है, इसमें कोई दो राय नहीं।
बिल्कुल खुश हैं। हाँ। हाँ। फुल कर रहा है, मौज है उन लोगों का,
और अभी तो
शेड वेड कोई पता नहीं चल रहा है।
आप लोग युवा हैं, वोटर है, वोट है आप लोगों का सबका?
हम तो देखो हमारी बात सुनो,
सर सर मैं एक बात कहना चाहता हूँ, हमारा ये शिव विधानसभा है, इसमें हमने काफ़ी साल bjp को भी वोट दिया, congress को भी दिया, लेकिन हमारा कुछ फ़ायदा नहीं हुआ।
हाँ। हाँ हाँ। अच्छा।
इस बार हम अलग कुछ अलग चाहते हैं। रविंद्र सिंह जो भाटी छात्र नेता है जोधपुर के, हम उनको चाहते हैं, शिव विधानसभा में उनको लाना चाहते हैं। अब की बार रविंद्र सिंह भाटी की सरकार बनेगी और शिव के अंदर कुछ बदलाव आएगा।
वो निर्दलीय है रविंद्र भाटी,
निर्दलीय है, अब हम
bjp का समर्थक है,
आप लोग अच्छा अच्छा।
हाँ उनके समर्थक हैं।
ऐसी बात नहीं है।
हम bjp ना चाहते ना congress, हमारे शिव में
आ, मतलब आपको लगता है जो बेहतर उम्मीदवार है
वो रविंद्र सिंह भाटी है।
रविंद्र सिंह भाटी है।
अच्छा अच्छा।
हाँ,
ये बिल्कुल सही बात।
वो बंदा वो बंदा कुछ वो बंदे के अंदर दम है, वो बंदा
अच्छा, वो योगी का दूसरा रूप है, योगेंद्र सिंह भाटी।
वो एक योगी का दूसरा रूप है। वो बोलता है कि मैं योगी की तरह ही काम करूंगा, न तो किसी को खाने दूंगा न खुद खाऊंगा।
रविंद्र सिंह भाटी
मतलब जितना योगी ने किया है ना उससे बेहतर मैं करूंगा। योगी ने यूपी को पूरा पलट दिया है।
हाँ हाँ।
सेवा के लिए बिल्कुल सही है, सेवा के
योगी में
शिव को बदलेगा।
लिए।
अच्छा अच्छा अच्छा।
शिव का एक वही चेहरा है जो शिव को बदल सकता है।
और हमारा ये आगे पहुंचाओ कि जो भ्रष्टाचार है उस पर नकल कसी जाए।
आप लोग मतलब भ्रष्टाचार से बहुत पीड़ित हैं ना?
हाँ बिल्कुल,
एक आध और बता दीजिए क्या क्या भ्रष्टाचार ताकि
पूरा विभाग है जैसे,
भ्रष्टाचार ये है, आप ये देखो यहाँ पे पत्थरबंदी होनी चाहिए, जो यहाँ पे रेत डाल के ऊपर ये
हाँ,
और ये government का मिला हुआ है,
कंक्रीट कर दिया।
इससे इससे क्या दिक्कत क्या होती है इससे?
यहाँ से दिक्कत ये है कि ये पानी से बिखर जाएगी रेती, तो ये खाली होके टूट जाएगा, फिर इसमें पानी
पानी से निकल जाएगा ना,
मतलब
नीचे थोड़ी डाला आगे।
स्टोर
इसमें रेत आ जाएगा पानी, मतलब ढंग से ईंट और सीमेंट का इस्तेमाल नहीं किया गया, मतलब इस लेवल पे भी चोरी लोग कर रहे हैं।
हाँ रेत आ जाएगा, निकल जाएगा साइडों से। हाँ नहीं बिल्कुल नहीं किया। इसमें हमारे को पचास पैसे government का है
अच्छा अच्छा।
खुले आम
सरकारी डोनेशन में, मगर इसमें पचास पैसे ही घर मालिक को मिले हैं, पचास पैसे हड़प जाते प्रशासन।
हाँ। तो ये बेईमानी करने वाले भी तो आप ही के लोग होंगे, ये भी गांव देहात के लोग होंगे।
क्या करें उसमें, क्या करें, वो तो प्रशासन पे टाँका ही स्वीकृति ही नहीं करते हैं, क्या करेंगे ये बताइए।
यहाँ पे पंचायत में
मेडिटेशन भरने के लिए पैसा लेते हैं,
हमें
अच्छा, स्कूल कॉलेज का क्या हाल है यहाँ?
लेकिन फ्री है,
इस
बिल्कुल कुछ नहीं है, अटेंडेंस है
स्कूल कॉलेज का यहाँ पे तो बहुत ही है। शिक्षा के क्षेत्र में जो शिव क्षेत्र ना वो सबसे पिछड़ा हुआ क्षेत्र है।
पीछे पिछड़ा हुआ
पिछड़ा हुआ है,
पिछड़ा हुआ है।
हाँ, government सर्वेंट जो टीचर लगे हुए हैं यहाँ पे वो दो घंटे आते हैं कम से कम, वो भी वो भी सर्विस देते हैं।
वो दो घंटे सिर्फ सर्विस देते हैं,
वो भी मैं खुद government स्कूल पढ़ा था, वो वो पढ़े नहीं कराते, वो आते हैं चाय पी के मस्ती मारी अपना रवाना।
पढ़ाई नहीं करते हैं, और दिन भर उनका ऐसो आराम चलता है स्कूलों में,
और बाड़मेर में, बाड़मेर जिले के अंदर उन सबका कोचिंग खोला हुआ है, वो कोचिंग में पढ़ाने जाते हैं। यदि वही टीचर जो कोचिंग में अच्छा पढ़ा रहे हैं, बच्चों को परिणाम दे रहे हैं, यदि वही टीचर यदि स्कूल में पढ़ा के बच्चों को अच्छा परिणाम देंगे तो बच्चे कोचिंग में नहीं जाएंगे।
दिन भर ऐसो आराम चलता है ना।
और मैं ये कहना चाहता हूँ राजस्थान सरकार से कि राजस्थान सरकार में अभी जो पाँच सालों में जो इतना पे, पेपर लीकिंग और भ्रष्टाचार हुआ ना, वो कहीं नहीं हुआ है। मतलब बेरोजगार युवा जो थे, जो युवा थे, जो रोजगार की तलाश में थे, उन्होंने अपना भविष्य है ना वो अंधकार में डाला है, वो भी congress सरकार ने डाला है। और ऊपर जो यहाँ पर जो पेट्रोल है, जो कच्चा तेल है जो, वो राजस्थान में सबसे महंगा है पेट्रोल और डीजल, क्योंकि केंद्र में bjp है और यहाँ congress है।
हम्म हम्म हम्म।
यहाँ आप गुजरात चले जाइए,
मतलब ये लोग congress वाले पेट्रोल की कम कीमत की तो बात करते हैं, लेकिन जहां अपनी सरकार है वहां कम नहीं करते।
हाँ नहीं कर रहे, बिल्कुल नहीं कर रहे।
कम नहीं करते। आप जाइए, यहाँ से पास में है गुजरात बॉर्डर, सांचौर के पास में, वहाँ जाइए, वहाँ पेट्रोल और डीजल यहाँ से दस रुपये सस्ता है।
हाँ हाँ।
दस रुपये पंद्रह रुपये सस्ता है सरकार।
ये है पंजाब है, हमारे बॉर्डर ही है और
हम्म हम्म
हर जगह सस्ता है।
क्या है, मगर वहाँ दस पंद्रह रुपये में डिफरेंस।
यहाँ congress की सरकार की वजह से पेट्रोल और डीजल के भाव बहुत ही तगड़े हैं, बहुत ही ज़्यादा भाव है।
हमारे बाड़मेर जिले में पेट्रोल निकलता है।
हम्म।
हमारे पाँच पंद्रह में रिफाइनरी ना।
इधर आओ, यहाँ आओ।
भले करो ना
हमारे बाड़मेर ज़िले में ही पेट्रोल निकलता है वो पेट्रोल।
अच्छा, यहाँ से पेट्रोल निकलता है तब भी पेट्रोल महंगा मिलता है, तभी इतना महंगा मिलता है।
यस यस यहीं से यहीं से यस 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 वही वही बात कर रहे हैं बराबर।
यस सर, बाड़मेर में तेल के कुएँ हैं तो भी पेट्रोल महंगा मिल रहा है।
मगर हमारा एक ही उद्देश्य है, आप सुनिए सर, इसमें भ्रष्टाचार के लिए नकल न क, क, उनकी नकल न कसोगे तब तक कोई पब्लिक का सुधार नहीं होगा।
नहीं होगा भ्रष्टाचार सब, मतलब जब छोटे लेवल पर आप कह रहे हैं कि इन सब जगहों से ये जो पानी जमा करने का, देखिए बारिश का पानी इन लोगों का गुजारा है और इसमें भी यदि बालू चला जाए तो फिर क्या पिएंगे आप लोग?
हाँ भ्रष्टाचार बस बस यही है, जीवाणु होते हैं सारे।
बहुत कष्ट होता है हम लोगों को ये देख करके कि आप लोगों को, जब मैं जैसलमेर गया था पिछले दिनों टूरिस्ट के लिहाज से, तो मुझसे पूछा गया कौन सा पानी पिएंगे, तो हमने कहा कौन सा पानी, बारिश का पानी या फिर बोतल वाला पानी।
हम्म,
तो हम बाहर से आने वाले लोगों के लिए, जिसने राजस्थान को बहुत नहीं जाना है, उनके लिए तो बड़ा अजीब सा लगता है कि बारिश का पानी और आप लोगों का जीविका है बारिश का पानी ही पीना पड़ता है। तो अभी हमने जो आपके पास पानी पिया वो बारिश का पानी होगा।
बारिश का यस बारिश का ही पानी वो।
राजस्व विभाग जितने भी प्रशासन के विभाग है उन पे कंट्रोल ना होगा तब तक कोई पब्लिक की सुधार नहीं होगा, नहीं होगा किसी भी समय में।
देश के आखिरी छोर पर भ्रष्टाचार ही सबसे बड़ी समस्या है। और देखिए आलम, चूंकि निश्चित रूप से कि वैसे जगह है जहाँ पर न खेती बाड़ी की सुविधा है। ये पेड़ किस सब चीज़ की हैं? ये बबूल का पेड़ है क्या?
नहीं,
बेर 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 और खेजड़ी।
तो क्या इससे कोई व्यवसाय आप लोगों का होता है? इससे इस
व्यवसाय बिल्कुल कम सा, दस हाँ कम सा, जैसे नहीं नहीं इसमें बिल्कुल व्यवसाय नहीं है।
कम सा कोई जरिया ही नहीं आप लोगों के पास व्यवसाय का।
इसमें जैसे सांगरी आती है
तो ये, ये यहाँ के रोजगार, आप लोग क्या डिमांड करते हैं यहाँ के युवाओं को रोजगार मतलब कैसे मिले? सरकार बदलेगी यदि तो क्या आप लोग मोदी जी तक या फिर यहाँ की जो सरकार उससे क्या बात पहुँचाना चाहते हैं?
रोज रोजगार के लिए
नई नई भर्तियाँ निकालो।
हाँ। हम्म
यहाँ पे रोजगार में बाहर की कंपनी आई हुई है, रिफाइनरी है, सौर ऊर्जा है, बाकी यहाँ खनिज पदार्थ है,
हम्म हम्म
उसमें प्राथमिकता लोगों को दे।
खनिज पदार्थ है यहाँ, किस तरह का खनिज पदार्थ
खनिज कोयला का
कोयला है,
है?
कोयला है, जिप्सम है
हाँ हम हाँ बालू मिट्टी है,
कोयला है इस क्षेत्र में।
पहाड़ों के पास में।
हाँ हाँ
सोमली है, सोमली है,
मतलब सरकार चाहे तो यहाँ खुद ही रोजगार का जरिया हो सकता है।
सब बाहर के लोग यहाँ
हाँ हो सकता है, बिल्कुल सही है।
सब बाहर के लोग रहते हैं।
पे, सब बाहर के लोग हैं, हमारे इधर के लोग नहीं है यहाँ पे, सब बाहर के हैं।
बाहर के लोगों को भर्ती किया हुआ, लोकल लोगों को नहीं किया।
बाहर के लोगों को भर्ती किया हुआ है, यहाँ के लोगों को रोजगार नहीं दिया है।
यूपी बिहार के लोग यहाँ ज़्यादा आते हैं।
उनको कम सैलरी देते हैं।
यहाँ, यहाँ भी यूपी बिहार के लोग आए हुए हैं क्या?
यहाँ हर काम में कंस्ट्रक्शन काम है, यहाँ से जो नर्मदा नहर का जो पूरा काम हो रहा है कंस्ट्रक्शन का, वो पूरा का पूरा काम यूपी बिहार के लोग करते हैं।
हाँ, लोकल को नहीं मिल रहा है,
लोकल यहाँ रख ही नहीं रहे उनको लोकल।
लोकल को नहीं मिल रहा है,
तो ये तो बहुत गलत बात है। चलिए,
क्योंकि वहाँ पे वो लोग क्या कम सैलरी लेते हैं, ठीक है, वो लोग कम सैलरी लेते हैं, कम सैलरी पे वो लोग काम करवा रहे हैं।
हाँ, अच्छा,
जो ठेकेदार वो अपनी जेबें भर रहे हैं, लेकिन हमारे जो युवा है वो पीड़ित है।
हाँ हाँ,
हम लोगों को यहाँ से बॉम्बे, महाराष्ट्र इधर आगे जाना पड़ता है, यहाँ से घर बार छोड़ के हम लोग बारह बारह महीने के लिए हम लोग बाहर जाते हैं। हालांकि यहाँ पे रोज़गार है तो भी हमें रोज़गार नहीं मिल रहा है।
हम्म, रोजगार किस तरह का है?
ये सब कुछ है ही, ये नर्मदा नहर देख लो, रिफाइनरी देख लो, ये सौर ऊर्जा देख लो, ये कोयले के खाने हैं इसमें देख लो,
हमारे लोकल कोई
अच्छा, सौर ऊर्जा तो पहुंच गया ना अब आप लोग के
कोई भी।
हाँ सौर ऊर्जा है, कम आई है अभी तक, कम आई है बिल्कुल।
पास। अच्छा अच्छा,
सौर ऊर्जा इस क्षेत्र में कम है।
चलिए हम आपकी बात सरकार तक पहुंचे, हम लोग यही चाहेंगे कि ये चीज़ें जो है, इतनी परेशानी है, ये बातें आप तक सरकार तक
घरेलू तो किसी को कनेक्शन नहीं दिया गया है।
हमारे एक बड़े अंकल जी अभी आए, थोड़ा इनसे भी
पहुँचे ये बात।
लेकिन जो अभी चालू किया है जो ये आठ दस तो कहाँ सरकार ने जो अभी अन्नपूर्णा वाला
बातचीत कर लीजिए।
हम्म। अच्छा हाँ वो पहुँच रहा है आप लोगों के गाँव तक?
और बाकी नहीं पहुँचा वो बीच में खा के ये लोग बैठ गए।
अनपो ये जो अच्छा नहीं नहीं ये राशन पहुँच रहा है सरकार का राशन आप
यहाँ पे किसी को लाभ नहीं मिला इस चीज़ का।
नहीं रा, राशन
लोगों तक पहुँच रहा है।
नहीं कोई चीज़ का
रुपये में
नहीं सही सही बोलिएगा
लाभ नहीं मिला।
बीस नहीं बीस पैसे आता है।
राशन पहुँच रहा है नहीं पहुँच रहा है। अच्छा
बाकी का सारा हजम हो जाता है प्रसाद।
कैसे हजम हो जाएगा? अकाउंट में पैसा आता है कि नहीं आता?
जैसे पचास किलो का कट्टा है उसमें कट्टे में बीस पच्चीस किलो गेहूँ आता है जैसे कंट्रोल डीलर जो है उसके पास में तो पच्चीस वाला पचास कहाँ से पूरा करके देगा ये बताइए।
हाँ। हम्म हम्म
वो वहीं से पीछे से ही ख़त्म करके भेजते हैं सरकारी विभाग।
यहाँ तक पहुँचता ही नहीं है।
तो फिर वो उसमें भी हमारे से एक किलो और भी कम देगा तभी पूरा होगा।
जो ये कार्ड बनाए हैं।
कहाँ से पूरा करेगा? अपने घर से लाएगा नहीं। सरकार भेज रही है पचास पचास में पच्चीस ही हमारे तक वो भेजते हैं पीछे से।
अशोक गहलोत ने जो पाँच पाँच किलो का भेजा था घर का
विभाग विभाग।
हम्म हम्म हम्म।
सामान खाने पीने का उसमें तो मिट्टी थी सारी मिट्टी थी
ना वो सारी मिट्टी थी ये बिल्कुल सही है।
ये क्या बता रहे हो इधर आओ?
ये बिल्कुल सही बात है।
सारी मिट्टी थी।
हाँ।
अब देख लो
ये राज्य सरकार का जाना था।
अगर सर हाँ बिल्कुल सही बात है।
राज्य सरकार का बिल्कुल सही है।
अच्छा मैं पीछे अभी जालोर में कहीं था तो उन्होंने वहाँ कहा कि आ, चीनी के बदले में नमक दे दिया था।
हाँ बिल्कुल सही बात है बिल्कुल।
तो फिर ये आप लोगों को भी चीनी के बदले नमक आ गया।
हाँ बिल्कुल सही बात है।
रेता डाल के दिया है किसी ने नहीं खाया है।
रेता था मिट्टी थी वो बालू मिट्टी थी।
बालू मिट्टी थी।
हे भगवान।
उसका रंग डाला हुआ था जैसे मिर्ची में मिर्ची का हल्दी में हल्दी का रंग डाला हुआ है।
आ, अभी भी हमारे रामसर में जाके देख लो इसमें पड़ा हुआ है कोई नहीं लेके गए।
ये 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 राज्य सरकार की तरफ़ जो राशन है उसकी
ये तो हाँ ये
हाँ राज्य राज्य सरकार
बात कर रहे हैं।
बिल्कुल फर्जी था कोई उपयोग में नहीं था।
इसीलिए आप लगातार कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा है।
हाँ भ्रष्टाचार है तो वो खा के गए पूरे।
हाँ बिल्कुल भ्रष्टाचार तो है ही नहीं खुले में चल रहा है। पूरा का पूरा खा गए।
तो हाँ हाँ मिट्टी दे दिया
मतलब मिट्टी भी दे दिया चाहिए
उसका डी मैं आपको पूरी स्टोरी बता रहा हूँ जैसे मिर्ची है तो
मिट्टी दे दिया।
हम्म।
उसमें लाल रंग डाल दिया हल्दी है तो हल्दी में पीला रंग डाल दिया धनिया है तो ये कचरा पुचरा उसमें डाल के हल्दी धनिया का रंग दे दिया और कोई अंदर अनाज नहीं था।
डीलर के पास जो हमारा राम रामसर डीलर पड़ा है उसका खोला करके अभी तक पड़ा हुआ अंदर है।
माल अंदर पड़ा है अभी अभी तक माल पड़ा है।
देख लो आप टेस्ट कर लो उसमें माल पड़ा हुआ अभी तक कोई नहीं लेके आया यहाँ का हमारा रामसर का।
ये कोई लैब में सक्सेस थोड़ा ही होगा उन्होंने पैसे दे के करवाया।
कौन मिट्टी ले जाएगा खाएगा कौन किसी को बच्चे को आज बीमारी हो जाएगी कौन खाएगा ये?
खाने के लायक वो चीज़ें ही नहीं है,
तो मिट्टी तो ऑलरेडी यही भर के दे देते।
यहाँ पड़ के हम
हाँ तो
यही भर
यहाँ खा जाएँगे।
नहीं उसमें
के दे देते, वही तो बात है।
हमने जन्म यहाँ लिया तो यहाँ खा जाएँगे।
उन्होंने अपना
जो वो चीज़ें दी है वो हमारे खाने के लायक कोई है नहीं। वो फूड अगर खाने की आइटम है ही नहीं, बिल्कुल नहीं है, बहुत ही ख़राब चीज़ है और कचरा चीज़ है, बहुत ही कचरा चीज़ है।
अशोक गहलोत ने कहा कि ये बहुत अच्छा है आप खा लो गरीबों को देते हैं फ्री फंड में फ्री फंड में क्या खाएगा तो यही मिट्टी पड़ी वो खा जाएँगे ना।
वो government का दिखावा करने के लिए, लोगों को समझाने के लिए, वो ये चीज़ें दिखावे के लिए ये सब कुछ
अभी जो उन्होंने मोबाइल फ़ोन ही बांटे।
हाँ इधर इधर आओ पीछे से आओ पीछे से हाँ।
किया है, बाकी वो कुछ नहीं किया, वो सब लोगों को दिखावे के लिए सब किया है, हमने ये दिया है।
खाली दिखावे के लिए किया है।
क्या कह रहे हो मोबाइल फ़ोन?
अभी जो अशोक गहलोत ने मोबाइल फ़ोन बांटे थे उसने बोला था कि एक करोड़ और बीस लाख महिलाओं को फ़ोन मिलेंगे जिसमें से उन्होंने उसने सिर्फ़ चालीस लाख की महिलाओं को फ़ोन दिया है।
हाँ
तो आधी तो उसमें भ्रष्टाचारी हो गया ना और जो फ़ोन मिले हैं वो वाकई बाड़मेर के दो गाँव में फ़ोन को उन्होंने ला के अंदर रखा था, वो दोनों फ़ोन फूट गए।
हाँ।
तो मतलब सरकार ने ऐसे फ़ोन दिए, और हालांकि वो जो फ़ोन दिए ना उसमें राजस्थान सरकार का मतलब कम से कम 200 करोड़ उसने बजट लिया है वहाँ।
फोन के बदले क्या दे दिया?
फ़ोन ही दिया, लेकिन जो फ़ोन बांटे हैं ना चालीस लाख फ़ोन, वो मतलब राजस्थान सरकार पे एक कर्ज ही किया है अशोक गहलोत ने, क्योंकि उसको पता है कि मैं आने वाला हूँ नहीं, और जो bjp सरकार आएगी वो भरेगी।
हाँ हाँ।
मतलब इस मामले में अभी जो इसने जो चुनावी माहौल में जो इसने सारा जो माहौल निकाला ना, वो मतलब राजस्थान पे इतना कर्ज डाला है कि जो आने वाली जो bjp सरकार है ना, यदि पचास साल भी यदि खप जाए ना तो वो कर्ज नहीं चुका पाएगी।
ओहो, बहुत महत्वपूर्ण। देखिए दे, राज्य के युवा ने बहुत, क्या नाम है आपका?
महावीर सिंह।
महावीर सिंह जी। आपका वोट है?
हाँ जी।
पहली बार वोट डालोगे? ऐसे पहले डाले हो?
हाँ जी, पहली बार नहीं, पहली बार डालेंगे सर।
देखिए ऐसे जागरूक लोग हैं देश के आखिरी छोर पे। बहुत अच्छा ये लगता है कि इस तरह का मैसेज इस गंभीरता से ये लोग बात कर रहे हैं, और ये कि राज्य सरकार पर इतना प्रेशर डाल दिया है कि कई सालों तक नहीं चुका पाएगा।
नहीं होगा, नहीं चुका पाएगी।
कर्ज लेकर के एक सपना दिखाया गया, मिट्टी खिलाने का सपना।
सपना दिखाया गया मिट्टी खिलाने का।
ये हमारे यहाँ के जो ये किसान है, इनका हमारा बीमा लिया है, बीमा
इसमें राज्य को पीछे धकेल रहे हैं।
कर्ज
हम कर्ज माफ
हाँ, बीमा तो एक पैसा ही नहीं मिल रहा है।
congress सरकार जब सरकार बनी थी तब rahul gandhi ने कर्ज माफ़ी का ऐलान किया था कि मैं दस दिन के अंदर कर्ज माफ़ी कर दूंगा,
कर देंगे, कर देंगे, जब कर्ज माफ कर देंगे,
हम्म
जो भी है अपना केसीसी है सब, तो ये उन्होंने कर्ज माफ़ी लॉलीपॉप दिया जनता को,
और बीमा भी नहीं मिला हमारे पास,
हम्म
सरकार आ गई congress की, फिर कर्ज माफ़ी की नहीं।
हम्म
एक और भी सुनिए, इसमें हमारा इंश्योरेंस किया हुआ फसल का, फसल का इंश्योरेंस हमारे को रुपये में दस बीस पैसे ही नहीं अटेंड हो रहा है।
हम्म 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 जी। हम्म हम्म।
ये हमारे फसलें पूरी वेस्ट हुई है। इस साल जो रिकॉर्ड गया है वो भी सही है, और ना हमारी फसलें देख लीजिए, हमारी ये सारा ज़मीन खाली पड़ी है, मगर उस बीमे का क्लेम अट्ठारह का भी हमारा खा गया।
क्लेम भी नहीं आया है।
कुछ लोगों को मिला और कुछ को नहीं मिला।
अब कित अब कितनी समस्याओं की बात की जाए, सरकार को उम्मीद की जानी चाहिए कि मोदी सरकार समझे कि राजस्थान और ख़ास करके राजस्थान में भी भारत के आखिरी छोर पर जो गांव है
आखिरी सौ रुपये है।
शिव क्षेत्र, शिव क्षेत्र।
वो कितना पीड़ित और प्रताड़ित है कि उन्हें अनाज के नाम पर मिट्टी खिलाया जा रहा है, पानी के लिए बारिश के पानी जो पीने के लिए जमा करते हैं वो भी इस योग्य नहीं रहता, वो भी इनके करप्शन के कारण। बहुत सारी चीज़ें हैं, सरकार को बहुत गंभीरता से इस पे कि भारत के एक नागरिक होने को सम्मान के साथ ज़िंदगी जी सके कम से कम वो इतना हक तो एक भारतीय नागरिक के रूप में इनका
इंश्योरेंस वाला ये अब ध्यान रख।
इतना तो होना चाहिए ना।
बनता है। बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद।